डॉक्टर हेडगेवार कहते थे कि हम तो तत्व को गुरु मानते, व्यक्ति को मानते नहीं है, लेकिन सामान्य व्यक्ति को निर्गुण निराकार की उपासना करना कठिन होता है। तो कोई सगुण आदर्श अगर स्वयंसेवकों को चाहिए तो मेरा मत है कि पुराण काल में श्री हनुमानजी और आधुनिक काल में छत्रपति शिवाजी महाराज हमारे लिए सर्वांगीण आदर्श है। ऐसे महापुरुष को याद करते समय हमको ये संकल्प भी करना पड़ेगा कि उनके आदर्शों पर चलकर हम अपने राष्ट्रीय परंपरा के अनुसार इस भारत को ऐसे प्रगत करे, उत्थित करे, विश्वगुरु बनाए, सारी दुनिया की आज की समस्याओं का जो उत्तर दे सकेगा। लेकिन उस संकल्प की पूर्ति के लिए हमको तपस्या करनी पड़ेगी। 1925 से राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की यही तपस्या चल रही है। समाज जीवन के अन्यान्य अंगों में उस तपस्या से तपोपूत होकर निकले कार्यकर्ताओं की करनी के बहुत अच्छे अच्छे परिणाम समाज देख रहा है। संघ को कुछ नहीं चाहिए, संघ को श्रेय भी नहीं चाहिए। यह सारा समाज को साथ लेकर स्वयंसेवकों ने किया, समाज ने किया, स्वयंसेवक साथ रहे। पूरा समाज जब ऐसा अपना कर्तृत्व देश हित में समर्पित कर, भेद और स्वार्थों को भूलकर, समय के प्रवाह में और नए नए प्रवाह जो आकर मिले उनको आत्मसात करके आगे चलेगा, समाज जीवन की सारी विविधता अपने विविधता पर ठीक से चलते हुए सभी विविधताओं का सम्मान गौरव करेगी और इस राष्ट्र की उस सांस्कृतिक परंपरा को, इस मातृभूमि के प्रति अपनी भक्ति को और उन पूर्वजों की आदर्श को की परंपरा को, उनके मूल्यों को मन से स्वीकार करके चलेगी, तब वह VishwaGuruBharat. अगर ये काम हमने जल्दी किया तो इसी देह में इन्हीं आंखों से देखेंगे और तब अनेक प्रयोग कर थक चुकी दुनिया को शांति और सुख का नया रास्ता प्राप्त होगा। दूसरा उपाय नहीं है। नान्यः पंथा विद्यते अनयनाय। और ये संघ का प्रचार नहीं बोल रहा है, ये अंठानवे वर्ष का समाज जीवन का अनुभव बोल रहा है।